नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सात साल के लंबे गैप के बाद एक बार फिर से अब हमें El Nino का फिनोमेना देखने को मिल रहा है। इनफैक्ट जगह जगह पे इसकी कवरेज करी जा रही है। यूएस के द्वारा डिक्लेयर कर दिया गया है, आप लोग यहाँ पे देख भी पाएंगे। USA declares arrival of expected El Nino climate pattern likely to yield extreme weather. यहां पर भी आप देख पाएंगे लिखा गया है कि El Nino arrives raises fear of extreme temperature. यहां पर भी देख पाएंगे इंडियन एक्सप्रेस की ये वाली न्यूज कटिंग है, dramatic warming in the Pacific Ocean, El Nino returns after 7 years. ये यूएसए का जो नेशनल ओशियानिक एंड एटमॉस्फेरिक वाला इंस्टीट्यूट है उनके द्वारा बेसिकली इस चीज की घोषणा को किया गया है। तो ऑब्वियस सी बात है, El Nino का फिनोमेना काफी मेजर फिनोमेना माना जाता है और ये दुनिया भर के वेदर पैटर्न्स को डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली इन्फ्लुएंस करता है, which includes weather patterns of America, South America, North America में काफी बड़ा इंपैक्ट आता है, ऑस्ट्रेलिया पे इंपैक्ट आता है, साउथ ईस्ट एशिया में इंडोनेशिया पे इंपैक्ट आता है। एंड ऑब्वियसली हम लोग इसकी बात इसलिए भी कर रहे हैं because इसका जो इम्पैक्ट है वो हमें भारत के ऊपर भी देखने को मिल जाता है। बल्कि भारत में आरबीआई के जो रेपो रेट्स हैं वो भी आप देख लीजिए कि आरबीआई अपने रेपो रेट्स को भी निर्धारित करने के लिए इस चीज का आकलन करती है कि क्या El Nino आने वाली है या नहीं आने वाली है, किस तरीके से मानसून रेन्स उससे प्रभावित होने वाली हैं। इन सब चीजों का भी आकलन किया जाता है आरबीआई के रेट्स को निर्धारित करने में। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि El Nino की जो इंपॉर्टेंस है वो कितनी ज्यादा है। इस वीडियो में हम लोग El Nino के बारे में तो समझेंगे ही समझेंगे, साथ ही में हम लोग la nina के बारे में जानकारी भी आपके साथ शेयर करेंगे। And obviously we will discuss कि किस तरीके से ये जनरली मानसून को अफेक्ट करती है और स्पेसिफिकली indian monsoon के ऊपर इसका क्या प्रभाव देखने को मिलता है। सो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग मुझे फॉलो करना चाहते हैं, हमारे बाकी लेक्चर्स के अपडेट्स पाना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। इसके अलावा बताना चाहूंगा कि Geography का Samudra Manthan जो है वो आने वाले रविवार के दिन यानी कि कल आपके लिए आयोजित किया जा रहा है। मॉर्निंग में 10:30 पे आपके लिए ये वाला टेस्ट ऑर्गेनाइज किया जाएगा। इसमें प्लीज एनरोल कीजिए। मात्र 30 मिनट्स का टेस्ट है, 25 एमसीक्यूज आपको इसमें जाकर के अटेम्प्ट करने हैं और टॉप रैंकर्स के लिए अमेजॉन के गिफ्ट वाउचर्स भी अवेलेबल करवाए जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों हमारा जो Agnipath 2.0 कॉम्प्रिहेंसिव बैच है वो अनाउंस हो चुका है। 16 जून से ये बैच शुरू होने वाला है, जिसमें कि मेरे द्वारा आपको कंप्लीट फिजिकल Geography की क्लासेस देखने को मिलने वाली हैं। इसमें मेरे ही द्वारा क्लाइमेटोलॉजी, ओशनोग्राफी और जियोमॉर्फोलॉजी इन सभी चीजों के बारे में जिक्र हम लोग करने वाले हैं और ये बैच आपका 16 जून से शुरू होने वाला है। अगर आपने एनरोल नहीं किया है अभी जाकर के एनरोल कीजिए using my special coupon code ANIUPSC, तभी आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। फाइनल प्राइस इस पूरे के पूरे बैच का आपको 7,999 देखने को मिलने वाला है। इसमें कॉम्बो भी अवेलेबल है एनसीईआरटी के साथ, उसको जाकर देख सकते हैं, वो 11,999 आपको अवेलेबल करवाया जाने वाला है।
ऑल राइट, अगर हम लोग El Nino की बात करें तो बेसिकली ये एक क्लाइमेट पैटर्न है। इसकी परिभाषा की बात करें जिस केस में क्या होता है कि अनयूजुअल वार्मिंग होती है of surface waters in the eastern tropical Pacific Ocean. पढ़ने में तो काफी सिंपल और काफी स्ट्रेट फॉरवर्ड लगता है, लेकिन ये असल में काफी कॉम्प्लेक्स फिनोमेना है। अगर हम El Nino की ही बात करें तो इसको द लिटिल बॉय भी कहा जाता है। ये बेसिकली एक स्पेनिश लफ्ज है El Nino, जिसकी इंग्लिश लिटरल इंग्लिश ट्रांसलेशन जो है लिटिल बॉय भी कही जाती है। ऐसा इसलिए कहा जाता है बिकॉज जो El Nino के करंट्स हैं ना, ये असल में क्रिसमस के आसपास हमें ओरिजिनेट होते हुए देखने को मिलते हैं और इसीलिए ये बेसिकली बेबी क्राइस्ट को रेफर करने के लिए कभी-कभार इसको लिटिल बॉय का नाम भी दे दिया जाता है। नाउ जो El Nino का फिनोमिना है ये असल में एक लार्जर फिनोमिना का एक छोटा हिस्सा है। जो लार्जर फिनोमिना होता है उसे El Nino सदर्न ऑसिलेशन यानी कि ENSO कहा जाता है। उस बड़े फिनोमिना का जो वार्म फेज है इसको तो El Nino कहा जाता है और उसी बड़े फिनोमिना का जो कूल फेज है इसको कहा जाता है La Nina. El Nino में जैसे मैंने बताया कि अनयूजुअल वार्मिंग होती है सरफेस वाटर्स की in the eastern tropical Pacific Ocean, उसी तरीके से La Nina के केस में अनयूजुअल कूलिंग देखने को मिलती है हमें of the eastern tropical Pacific Ocean. ये भी आपको बता दें कि El Nino की जो फ्रीक्वेंसी होती है this is much more as compare to the frequency of La Nina. El Nino की कंडीशंस को समझने के पहले हमें नॉर्मल कंडीशंस को समझना पड़ेगा। नॉर्मल कंडीशंस को समझने के लिए एक बात का ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है कि नॉर्मल कंडीशंस बेसिकली दो चीजों पे डिपेंड करती हैं। नंबर वन होता है आपका ओशियानिक वाटर का सर्कुलेशन एंड नंबर टू होता है आपका एटमॉस्फेयर के अंदर जो विंड्स चल रही हैं उनका सर्कुलेशन। यानी कि एक आपको नीचे के सर्कुलेशन को समझना है और एक आपके ऊप-, एक आपको ऊपर के सर्कुलेशन, इन दोनों को समझना है। इन दोनों को समझ पाएंगे तभी जाकर के नॉर्मल कंडीशंस को समझ पाएंगे एंड तभी जाकर के El Nino वाले कंडीशन में जो चेंजेस होते हैं उनको समझ पाएंगे और अप्रिशिएट कर पाएंगे। अब नॉर्मल कंडीशंस में क्या होता है ध्यान से देखिए। जो ये वाला एरिया है इसको कहा जाता है पेरू कोस्ट, क्योंकि यहां पर आता है पेरू तो इसे कहा जाता है पेरू कोस्ट। नॉर्मल कंडीशंस में क्या होता है कि यहां पर हमें देखने को मिलता है हाई प्रेशर और नॉर्मल कंडीशंस में हमें यहां पर यानी कि ऑस्ट्रेलिया के जस्ट ऊपर देखने को मिलता है low pressure. Now high pressure के केस में यहां पर हाई प्रेशर क्यों आता है? बिकॉज यहां पर ठंडा पानी आ रहा है, यानी कि जो आपका सी सरफेस का टेम्परेचर है वो आपको थोड़ा ठंडा देखने को मिलता है, जिसकी वजह से प्रेशर हाई रहता है। नाउ नॉर्मल कंडीशंस में जो ट्रेड विंड्स हैं वो यहां से हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ फ्लो करती हैं, यानी कि और भी सिंपल भाषा में कहें तो बेसिकली ईस्ट से वेस्ट की तरफ फ्लो कर रही हैं। इस नॉर्मल कंडीशन के केस में जब जो विंड्स हैं, जब यहां पर ये आउटगोइंग विंड्स होती हैं तो बेसिकली क्या होता है कि यहां पर हमें ड्रॉट देखने को मिलता है।
ठीक है। और यहां पर जो ये वेस्टर्न, अ, वेस्ट की तरफ जा रही हैं, यहां पर हमें रेनफॉल देखने को मिल जाती है। नाउ ये वाला जो पूरा का पूरा फिनोमिना है इसको यहां पर भी आप समझ सकते हैं। ये देखिए, ये आपका पेरुवियन कोस्ट है, ये आपका ऑस्ट्रेलिया का कोस्ट है। तो नॉर्मल कंडीशंस में विंड्स जो हैं वो इस तरीके से फ्लो करती हैं। ये वाली विंड्स जब यहां पर आएंगी उसके बाद ये वाली विंड्स ऊपर को जाएंगी, जब ये विंड्स ऊपर को जाएंगी तो क्लाउड फॉर्मेशन होगा, क्लाउड फॉर्मेशन होगा तो यहां पर हमें रेनफॉल देखने को मिल जाएगी। वही चीज मैंने यहां पर बताई थी कि यहां पर हमें रेनफॉल देखने को मिल जाएगी। और ये इस तरीके से आपका पूरा का पूरा साइकिल एटमॉस्फेयर में पूरा होता है। सिमिलर साइकिल हमें बेसिकली नीचे ओशियानिक वाटर सर्कुलेशन का भी देखने को मिलता है, जिसमें कि पानी कुछ इस तरीके से फ्लो करता है। ये पानी जब इस तरीके से फ्लो करता है तो पेरू के कोस्ट पे ये वाली हमें अपवेलिंग देखने को मिलती है। ये वाला जो हमने यहाँ पे शो करा हुआ है ये अपवेलिंग देखने को मिलती है। और इस अपवेलिंग के केस में क्योंकि अपवेलिंग होती है तो नीचे से बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स भी हैं जो कि ऊपर आ जाते हैं, जिसकी वजह से इस एरिया में जो फिश कैच है वो भी काफी ज्यादा बढ़ जाता है। यही है आपके नॉर्मल कंडीशंस जो कि हमने आपको अभी समझाए हैं। अब El Nino वाले केस में क्या होता है कि यहां पर जो ये वाला एरिया है इसमें टेम्परेचर सडनली बढ़ जाता है। नॉर्मल केस में यहां पे टेम्परेचर कम था, लेकिन El Nino में यहां पे टेम्परेचर सडनली बढ़ चुका है, जिसकी वजह से टेम्परेचर बढ़ने की वजह से यहां पर हो जाता है लो प्रेशर एंड रिलेटिवली यहां पर हमें देखने को मिल जाता है high pressure. Now because of this जो आपका एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन था वो भी कुछ इस तरीके से चेंज हो जाता है और वो इस तरीके से हमें देखने को मिलता है। और सिमिलरली एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन के साथ साथ जो नीचे की ओशियानिक वाटर सर्कुलेशन थी वो भी बदल जाती है, उसमें भी हमें इस तरीके से बदलाव देखने को मिल जाता है। इसकी भी फोटो मैं आपके सामने दिखा देता हूं। El Nino कंडीशंस में क्या होता है, ये वाली विंड्स यहां से ऐसे फ्लो कर रही हैं और ये फिर यहां पर राइज करेंगी, यहां पर क्लाउड फॉर्मेशन होगा तो हमें यहां पर रेनफॉल देखने को मिलेगा। यानी कि उन इलाकों में जहां पे पहले हमें ड्रॉट देखने को मिल रहा था वहां पे हमें रेनफॉल देखने को मिलेगा, एंड जिन इलाकों में हमें पहले रेनफॉल देखने को मिल रही थी because वहां पर पहले विंड्स अंदर को आ रही थी, अब हमें उन्हीं इलाकों में उसके बदले ड्रॉट यानी कि सूखा देखने को मिलेगा। एंड सेकेंडली, क्योंकि नीचे वाले इलाकों में जो आपका ओशियानिक वाटर सर्कुलेशन भी बदला है, तो यहां पर जहां पे पहले अपवेलिंग हो रही थी पानी की, अब वहां पे डाउनवेलिंग होगी, या फिर ये कह सकते हैं कि अपवेलिंग नहीं होगी, जिसके केस में जो पहले न्यूट्रिएंट्स ऊपर आ रहे थे जिसकी वजह से फिश कैच बढ़ रहा था, वो वाले न्यूट्रिएंट्स ऊपर नहीं आएंगे, तो यहां पर जो फिश कैच है वो भी आपका नहीं बढ़ पाएगा। इनफैक्ट यहां के मछुआरों को काफी ज्यादा नुकसान भी झेलना पड़ सकता है। ये होता है El Nino के केस में, बिकॉज बेसिकली जो ये वाला इलाका है ना, यहां पर आपका टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो देखिए एक सिंपल से टेम्परेचर के बदलाव से कितने सारे बड़े-बड़े चेंजेस हमें देखने को मिल जाते हैं।
यहाँ पर भी आप देख पाएंगे, ये वाला डायग्राम भी मैंने उसी चीज को दिखाने के लिए शोकेस किया है। ये देखिए, ये जो विंड्स हैं ये बेसिकली इस तरीके से फ्लो कर रही हैं, ये यहाँ पर ऊपर जाएंगी, यहाँ पर रेनफॉल आएगा, यहाँ पे ड्रॉट आ जाएगा, रिड्यूस्ड चांसेस ऑफ रेन, और यहाँ पर साथ ही में आपका जो फिश कैच है वो काफी ज्यादा कम हो जाएगा। ये वाली फोटो भी आप देख सकते हैं जो एक सैटेलाइट इमेज है जो कि बेसिकली दिखाती है कि El Nino के साल में ये वाला जो आपका पेरू वाला साइड है ये बेसिकली यहाँ पर आपका टेम्परेचर काफी ज्यादा बढ़ जाता है और इसी की वजह से ये सारे के सारे हमें इंपैक्ट्स देखने को मिल जाते हैं। ये कहानी होती है El Nino के केस में। सिमिलरली अगर हम लोग la nina के केस में बात करेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये ENSO के कूल फेज कहलाया जाता है la nina. तो la nina के केस में क्या होता है, बड़ा सिंपल है। यहां पर आपका जो पानी है वो ज्यादा ही ठंडा हो जाता है। जब ये ज्यादा ठंडा हो जाता है तो यहाँ पर बेसिकली ज्यादा हाई प्रेशर बन जाता है और यहाँ पे लो प्रेशर होता है, जिसकी वजह से ये वाली विंड्स और ज्यादा स्ट्रांग होती हैं। यानी कि यहाँ पर होने वाला जो ड्रॉट है वो और ज्यादा स्ट्रांग होता है, यहाँ पर होने वाला जो रेनफॉल है ये और ज्यादा स्ट्रांग होती है, यहाँ पर होने वाला जो फिश कैच है ये और ज्यादा स्ट्रांग देखने को मिल जाता है। यानी कि la nina के केस में बेसिकली क्या है कि नॉर्मल कंडीशंस में जो हमें चीजें देखने को मिलती हैं बस वही चीजें हमें थोड़ी और ज्यादा स्ट्रेंथन्ड होती हुई देखने को मिल जाती हैं। इसकी फोटो भी आप देख सकते हैं, ट्रेड विंड्स स्ट्रॉन्गर हो जाती हैं, ये ज्यादा गर्म हो जाता है, ये ज्यादा ठंडा हो जाता है। तो ये भी नॉर्मल तो नहीं है, ये la nina के केस में बेसिकली नॉर्मल कंडीशंस हमें ज्यादा मजबूत होते हुए देखने को मिल जाती हैं। Now coming to this year's El Nino, इस साल की El Nino में क्या हुआ है कि साइंटिस्ट काफी ज्यादा घबराए हुए हैं। वो इसलिए बिकॉज अब हम एक ऐसे दौर में जी रहे हैं जहां पे क्लाइमेट चेंज भी काफी बढ़ चुका है। नाउ इवन दो इस चीज के बारे में किसी ने भी प्रॉपरली रिसर्च अभी तक नहीं करी है कि El Nino और क्लाइमेट चेंज का एग्जैक्टली क्या लिंकेज है, लेकिन साइंटिस्ट का ये मानना है कि डेफिनेटली स्पेकुलेट किया जा रहा है कि क्लाइमेट चेंज के चलते El Nino का जो प्रभाव है वो काफी ज्यादा बढ़ सकता है। और मेनली इसमें यह माना जा रहा है कि जो इलाके El Nino की वजह से जहां पे टेम्परेचर बढ़ता था शायद वहां पे टेम्परेचर और ज्यादा बढ़ सकता है, जहां पे बारिश बढ़ती थी शायद वहां पे बारिश और बढ़ सकती है, जहां पे सूखा बढ़ता था शायद वहां पे सूखा भी और ज्यादा तेजी से बढ़ सकता है या फिर और ज्यादा खराब तरीके से उसका प्रभाव देखने को मिल सकता है। तो ये सारी की सारी स्पेकुलेशंस हमें इस साल देखने को मिल रही हैं। ऑल्सो आपको बताना चाहूंगा कि El Nino की जो परिभाषा है ना वो कंट्री बाय कंट्री वेरी करती है। नॉर्मली दो तरह की परिभाषाएं हैं जो कि दुनिया भर में फॉलो करी जाती हैं। एक तो जो अमेरिका का इंस्टीट्यूट है NOAA, National Oceanic and Atmospheric Administration वाला जो संस्थान है, और दूसरा ऑस्ट्रेलिया का भी ब्यूरो ऑफ मेट्रोलॉजी है जो कि अपनी परिभाषा निकालता है।
यूएसए के अकॉर्डिंग El Nino तब कहा जाता है जब ईस्टर्न और सेंट्रल इक्वेटोरियल पैसिफिक में अगर जो तापमान है वो 0.5 डिग्री सेल्सियस से बढ़ जाए नॉर्मल टेम्परेचर से, और उसको ये लोग चेक करते हैं अप्रॉक्सीमेटली थ्री मंथ पीरियड के ऊपर। अगर ऐसा होता है उस केस में वो मानते हैं कि जी हाँ, यहाँ पर बेसिकली आपका El Nino का फिनोमिना आ चुका है। इनफैक्ट वो केवल एक पैरामीटर के बेसिस पर नहीं, वो ट्रेड विंड्स को भी चेक करते हैं कि क्या ट्रेड विंड्स वीकन हुई हैं, क्या क्लाउड कवर में हमें कुछ चेंजेस देखने को मिले हैं, तब जाकर के बोलते हैं कि El Nino देखने को मिल रहा है। ऑस्ट्रेलिया का डिपार्टमेंट क्या करता है, वो बोलता है 0.5 डिग्री सेल्सियस से नहीं बल्कि 0.8 डिग्री सेल्सियस से अगर टेम्परेचर बढ़ता है तो उस केस में हम लोग इसको El Nino मान लेते हैं। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट टू नोट है कि सभी कंट्रीज सेम परिभाषा नहीं मानती हैं, हर कंट्री अपनी अपनी परिभाषा यहां पर लेकर आई है, जिसमें से ये दो मेन परिभाषाएं आपको ध्यान रखनी जरूरी हैं। Now coming to the most important part of the video कि क्या El Nino का प्रभाव भारत पर भी पड़ता है, तो जी हाँ, इनफैक्ट इस साल हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि जो हमारा मानसून है उसमें हमें डिले देखने को मिल चुका है। जो मानसून एक जून को आता है केरला में, वो मानसून आठ जून को आया है। सात दिन का डिले हमें ऑलरेडी देखने को मिल रहा है। बल्कि एक एक्सपर्ट हैं डॉक्टर अक्षय देवरास, जो कि रिसर्च साइंटिस्ट हैं at the National Centre for Atmospheric Sciences in Department of Meteorology, University of Reading UK में। इनका ये मानना है कि there is a higher possibility of a below normal rain this year, and इनका ये भी मानना है कि जो आईएमडी के द्वारा प्रेडिक्शन करी गई है रेनफॉल की, वो शायद सही नहीं है। आईएमडी के द्वारा जो प्रेडिक्शन करी गई है रेनफॉल की, उन्होंने कहा है कि El Nino के बावजूद भी India is likely to receive 96% of the south west monsoon, यानी कि हमें 96% के आसपास का मानसून देखने को मिलने वाला है। और हमारी परिभाषाओं के अनुसार अगर 96 से 104 के बीच में मानसून होता है तो उसे नॉर्मल मानसून कहा जाता है। लेकिन कुछ कुछ एक्सपर्ट्स यहाँ पर कह रहे हैं कि शायद ऐसा नहीं होने वाला है, पॉसिबली जो मानसून है वो 96% से कम हमें देखने को मिल सकता है। और इनफैक्ट इस केस में अगर बात करें तो आरबीआई भी इस चीज को लेकर थोड़ा चिंतित नजर आ रही है। आपने अगर नोटिस किया होगा कि आरबीआई ने रिसेंटली अपनी मॉनेटरी पॉलिसी वाली मीटिंग के अंदर जो रेट कट्स हैं उसको कम नहीं किया है, जबकि इन्फ्लेशन काफी ज्यादा काबू में आ चुकी है। नाउ आरबीआई को यह लग रहा है कि अगर in case El Nino strengthen हो जाती है, अगर इन केस उसकी वजह से इंडिया के ऊपर जो मानसून है वो हमें थोड़ा वीकन होता हुआ देखने को मिल जाता है, तो उस केस में इट इज पॉसिबल कि अगर मानसून वीकन होता है तो हमारे एग्रीकल्चरल आउटपुट्स वीकन हो सकते हैं, जिसकी वजह से अगर फूड सप्लाई कम होती है तो उस केस में इन्फ्लेशन भी देखने को मिल सकती है। और आरबीआई यहां पर सही भी है, बिकॉज अगर आप देखें तो 2001 से लेके 2020 के बीच में इंडिया ने कुल मिला के सेवन El Nino Years देखे हैं। इन सेवन El Nino Years में हमें चार मेजर ड्रॉट्स को विटनेस किया है, 2003, पाँच, नौ, दस एंड पंद्रह, सोलह। और यही वो वाले साल थे जब हमने ड्रॉट्स को विटनेस किया था कि हमारा जो फार्म प्रोडक्शन है उसमें 16 परसेंट, एट परसेंट, टेन परसेंट और 3 परसेंट की कटौती देखने को मिली थी, जिसकी वजह से हमें काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लेशन देखने को भी मिली थी। तो आप देख सकते हैं कि El Nino का जो इम्पैक्ट है वो किस तरीके से Indian Monsoon को इम्पैक्ट करता है एंड किस तरीके से वो फिर हमारे आरबीआई के होने वाले जो रेट कट्स हैं, जो पॉलिसी मेजर्स हैं, उनको भी कितने बड़े रूप से इम्पैक्ट कर देता है। हालांकि कहानी इतनी सिंपल नहीं है। अगर आप देखें तो इंडिया का जो मानसून है उसके ऊपर जो फैक्टर है वो केवल El Nino का ही नहीं, उसके ऊपर इंडियन ओशन डायपोल का फैक्टर भी आता है, जो कि शायद कभी-कभार El Nino के फैक्टर को कैंसिल आउट भी कर देता है। उसको लेकर अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं मुझे प्लीज बताइए कमेंट सेक्शन में, हम लोग उसको लेकर एक सेपरेट वीडियो भी लेकर आ सकते हैं। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। जाने से पहले बताना चाहूंगा कि दोस्तों हमारा सेपरेट CSAT का कोर्स भी चल रहा है, मात्र 2500 में आप लोग उसमें एनरोल कर सकते हैं, और सेपरेट NCERT कोर्स भी चल रहा है, उसमें भी जाकर के आप लोग एनरोल कर सकते हैं in only and only 5000 rupees. इसके अलावा हमारी टेस्ट सीरीज भी चल रही है, you can enroll in that for prelims and mains, separate test series चलाई गई है। Thank you so much for listening, stay tuned and stay.